सन 1664 में जब काशी विश्वनात में औरंगजेब की सेना ने काशी विश्वनात जो तिर लिंग को खंडित करने के पापी उद्देश्य से आक्रमन किया, उनका सामना फारंपरिक सैनिकों से नहीं, अपितु महा निर्वानी अखाडे के सम्यासियों से गया। सूर्योबे से लेकर सूर्यास तक युद्ध हुए, भूमी सहस्राव शबों से पढ़ गई और अंत तह ग्यानवापी के युद्ध में सम्यासियों ने एक महान विजय पराप्द की। ज्यानवापी के युद्ध में मिली पराजय से तिल में लाए औरंग जेब ने पांच वर्ष उपरांथ विश्वनाथ जो पिर लिंग पर पुनह आक्रमन किया जब आक्रमन रोकना असंभव हो गया तो शिवलिंग को गले लगा कर महंत ने कुए में छलांग लगा दी विश्वनाथ मंदिर का शिखर तोड़ कर औरंग जेब ने उस पर ज्यानवापी मस्जिद का कुम्बत बनाने तो कौन है ये सादू भगवा चोला ओढ़े शांत ब्रह्मचारी या फिर जटा लहराते भस्म धूसरित उग्र कदम ताल करते हुए नागा क्या वो घर छोड़ वेरागी है जो पारलौकिक सुख की कामना में भटकता रहता है या वो जो आंतरिक कलहा या बाहे आकरांताओं से जट पटाते हुए समाज को दिशा देता है आईए इतिहास पे एक दृष्टी डालते हैं 1323 में मुहम्मद बिन तुगलक के निरंतर आकरमन से दक्षन के काकतिया और कामप्रिली राज्य दिखर गए थे मठ मंदिर खंडित कर दिये गए थे और आम जनमानस में असुरक्षा का भाव व्याथ हो गया था जबरन धर्मांतरन साधारन बात बग गई काकतिया राज्य के पूर्वमंतरी हरिहर और भुक्का राय को जबरन इसलाम कुबूल करवा कर उसी ख्षेप्र के जागीरदार के रूप में निउग जिया गया ऐसी ये राजक्ता को समाप्त करने के लिए क्या करना यतोचित था एक धर्म परायन राज की स्थापना की परें तु कैसे स्वामी विद्यारण्य का आध्यात्म बल ही था कि उन्होंने हरिहर और भुक्का राय को हिंदू धर्म में पुनह दीक्षित कर विजय नगर सामराज्य की स्थापना की स्वामी विद्यारण्य ने सन्यासी होते हुए नकेवल नए राज्य को धार्मिक दिशादी अपितू प्रधान मंत्री का पदभार भी सभाला और इस प्रकार दक्षिन में विजय नगर इसलामिक खुसपैठियों के विरुद्ध बांध बनकर उभरा जो 200 वर्ष तक अपने कुशल प्रशासन, उदारवादी धार्मिक नीती, कूट नीती और अर्थ व्यवस्था के कारण सम्रिध रहा मध्यकाल में इसलामी विस्तार भारत पर कहर बनकर दूटा सोलहवी शताबदी में अकबर के शासनकाल में मुसल्मान सूफी हिंदू सन्यासिओं पर अनायास ही हिंसा पे उतारू थे इसके परिणाम स्वरूप स्वामी मधुसुदन सरस्वती ने सन्यासियों को आत्मरक्षा में शस्त्र उठाने हेतु काशी में प्रतिक्याबद्ध किया सत्रहवी शताबदी की शुरुवात में मराठी सन्यासी स्वामी समर्थ रामगास तीर्थाटन करते हुए इस्लामिक आकरांताओं के पराधीन भारत की दुर्दशा को प्रत्यक्ष देख रहे थे जनमानस मरनासन हो चुका था उसकी सामाजिक, राजनैतिक तथा धार्मिक नवजेतना के लिए उसमें पौरुष अभिमंत्रित करना आवश्चक था पुनह धर्म स्थापना हेतू स्वामी रामदास ने गाउं गाउं में हनुमान मंदिरों और अखाडों की स्थापना की जिसमें मराथा योध्धा तयार हुए स्वामी रामदास ने शिवाजी को खशक्त्रिय धर्म उपदेशित किया तथा स्वयम को छत्रपती घोशित कर हिंदवी स्वराज की स्थापना करने के लिए प्रेरित किया। औरंग जेब के शासंकाल में मुघल आतंक अपने चरम पे पांची जब गुरु गोबिन सिंग के शिशु पुत्रों को इसलाम नकबूल करने पर दीवारों में चुनवा दिया गया। उधर लक्षमन दास नामक एक राजपूत को अपने हाथों से हुई गर्भवती हिरनी की हत्या के कारण संसार से बेरक्ती हुई। योगिक साधना करते हुए इन्होंने कई सिध्धियां प्राप्त की। गुरु गोबिन सिंग्जी के आगरह पर इन्होंने पुनहक शत्रिय धर्म का वहन किया और सरहिंद को फतह कर साहपजादों की मृशंस हत्या का प्रतिशोद लिया। संसार इन्हें बंदा बहादुर के नाम से जानने लगा। जब इन्हें मुगलों ने छलवश गिरफदार किया तब घ्रनित कायर परुक्सियार ने इनके पुत्र को इनकी आँखों के सामने कटवाया और उसके शरीर से उसका हिदय निकाल कर इनके मूँ में भर दी। और ये परम वेदना सहते हुए बंदा बहादुर वीरगती को प्राप्थ हुए। उननिसवी शताब्दी तक एक तरफ इसाई मिशनरी का धर्मांतरन के लिए बढ़ता प्रपंच, वहीं दूसरी और अंध विश्वास और निरक्षर्ता के कारण शिथिल पड़ा हिंदू समाज। अज्ञान और गरीबी का द्योतक बंचुकी हिंदू सभ्यता को रामकृष्ण के शिश्य विवेकानंद ने वेदांत गर्जना कर ज्ञान भक्ती और कर्म की परिधी में पुनह परिश्कृत किया। जिसकी गूँज 11 सितंबर 1893 को अमरीका के विश्व धर्म संसद में सुनाई दी। दरिद्र नारायन की सेवा करने के लिए सन्यास धारण किया। मृत्यू का भय दिखाकर अथ्वा प्रलोभन देकर धर्म परिवर्तन करने का व्यवसाय भारत में अब पुरा ना हो चला है। धर्म परिवर्तन के इस कुचक्र को भेदने का कारिय आर्य समाज के शुध्धी आंदोनन से शुरू हूँ। जिसमें प्रलोभन वश, इसाई बने या विवश्धा में इसलाम कुबूल किये लोगों को पुनह हिंदू धर्म में दीक्षित किया जा रहा हूँ। 3 दिसमबर 1926 को आर्य समाज के स्वामी श्रद्धानंद की दिल्ली स्थित उन्ही के आवास में जबरन घुसकर अब्दुल रशीद नामक व्यक्ति ने गोली मार कर हत्या कर दी। राश्ट्रिय आंदोलन में प्रमुक भूमिका रखने के बाद भी स्वामी श्रद्धानंद को इसलिए मार दिया गया क्योंकि वे उन मलकान राजबूतों को पुनह हिंदू धर्म में प्रविष्ट करना चाते थे जो मुगलकाल में जबरन मुसल्मान हो गय थे। स्वतंत्रता के बाद सेकुलर वाद की आड में धर्मानतरण का ये व्यवसाय चलता रहा और विधर्मियों द्वारा सन्यासियों की निर्मम हद्या नहीं रुकी। यूं तो कंधमाल की जनजातियों का इसाई धर्मान्धों से संघर्ष का इतिहास रहा ही है। परंतु 1968 में स्वामी लक्ष्मनानंद के आने के बाद जनजातियों में ये चेतना पुनह जबी। 23 अगस्त 2008 को जनमाश्टमी के दिन 20 सशक्त नकाब पोशों ने स्वामी लक्ष्मनानंद की कलाई और सनायुजाल को काट कर उनके शरीप को जोनों से छलने कर दिया। 2013 में माववादी नेता पुलरी रामा राओ पथा अन्य धर्मांतरित इसाईयों को दोशी पाया गया। इसी प्रकार सन्यासी कई बार गहरे शडियंत्र का शिकार हो जाते हैं या फिर सरकारी उगासींता के कारण गुन्नामी में देह त्याग करते। हरिद्वार स्थित मात्रि सदन आशरम के सन्यासियों की गंगा के अधिरल निर्मल प्रवाह के लिए देह त्याग की परंपरा से बन गई। उसी परंपरा के साधू स्वामी ज्यान स्वरूप सानंद ने सरकार से मुख्य तह हिमालय में गंगा की सहायक नदियों पर बनने वाले जल विद्यूत परियोजनाओं पर तथा हरिद्वार कुम्भ में बालू खनन, निर्वनी करण तथा जीव जन्तूओं की हत्या पर प्र अगर गंगा के लिए उनकी मृत्यू भी हो जाए तो उन्हें कोई पच्चतावा नहीं होगा। 12 अक्टूबर 2018 को स्वामी सानंद ने अन्शन के 112 दिन अंतिम सांस ली इतिहास साक्षी है कि मोह माया की दास्ता नस्विकार करने वाले सन्यासियों ने सांस्कृतिक दास्ता के मिरुद्ध अगरिम भूमिका निभाई है। भारत के इन वीर सकूतों को हमारा शत शत नमन।